सो हे गाइस, क्या हाल और भाई, तो आज हम लोग फिर से एक बार खेल रहे हैं GTA 5 और आज हम लोग फिर से एक बार आ चुके हैं यार माइकल द प्रेसिडेंट के साथ। तो आप लोग को याद होगा पिछले वाले एपिसोड में हम लोग को यार डगन बॉस ने एक खतरनाक वाली सिक्योरिटी गिफ्ट की है और ये सिक्योरिटी यार इतनी ज़्यादा डेंजर है कि यार अभी हम लोग को लॉस सैंटोस में गवर्नमेंट की सिक्योरिटी की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि हमारे पास अपनी पर्सनल आर्मी है यार जिसमें करीब एक हज़ार से ज़्यादा बंदे हैं और वो भी सारे के सारे बहुत ज़्यादा खतरनाक। तो अभी हम लोग को लॉस सैंटोस में यार किसी से डरने की जरूरत नहीं है, जो भी हम लोग से लड़ेगा हम सबकी बैंड बजाने वाले हैं। तो गाइस मजा आने वाला है यार, इसलिए video को पूरा देखना, video को एक लाइक जरूर कर देना और चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब करो यार ऐसी बढ़िया बढ़िया वीडियोस के लिए। बाकी यार अभी मैं अपने बॉडीगार्ड्स को लेकर प्रेसिडेंट वाले मेंशन पे आ रखा हूँ। यहाँ पर मेरे को एक काम था, पर सबसे पहले मैंने आते ही गवर्नमेंट की सिक्योरिटी की यार छुट्टी कर दी, सारे के सारे सॉर्ट के बंदों को हटा दिया, क्योंकि यार मैं उनके ऊपर भरोसा नहीं कर सकता। भाई फ्रैंकलिन किसी को भी पैसे खिलाकर अपनी साइड कर सकता है, किसी से भी मेरी इंफॉर्मेशन ले सकता है, इसीलिए मैंने सारे के सारे बंदों की छुट्टी की। और सबसे पहले मैंने ट्रेवर को कॉल किया। ट्रेवर को मैंने बोला भाई अपने पर्सनल आर्मी को यहाँ पर लेकर आप, पूरे मेंशन पे मेरे को सिक्योरिटी चाहिए, क्योंकि ये प्रेसिडेंट वाला मेंशन है यार, इसकी सेफ्टी की जिम्मेदारी हमारी है। तो कुछ ही दिन में ट्रेवर यार अपनी सिक्योरिटी लेकर आ जाएगा। बाकी मैं तो अपने बॉडीगार्ड्स को लेकर यार सब जगह घूमने वाला हूँ, क्योंकि ये बॉडीगार्ड्स बहुत ज़्यादा खतरनाक है। और आप में से बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि यार माइकल को अपने साथ बॉडीगार्ड्स रखने चाहिए, तो लो भाई यार हम लोगों ने बॉडीगार्ड्स रख लिए, वो भी डेंजर वाले बॉडीगार्ड। तो यार ट्रेवर को मैंने काफ़ी देर पहले कॉल किया था। एक काम करता हूँ गाइस, मैं ना फटाफट से उसको एक बार और कॉल लगाता हूँ एंड पता करता हूँ कि वो है कहाँ पे। तो अभी मैं ड्राइवर को यार कॉल ही करने वाला था और गाइस इतनी देर में ड्राइवर यार इस बड़े वाले ट्रक को लेकर आ चुका है। और ड्राइवर तो सारी सिक्योरिटी को लेकर आ गया क्या, क्योंकि इस वाले मेंशन पे हमें करीब 10 से 20 बंदे तो यार चाहिए ही चाहिए भाई। इस मेंशन की सिक्योरिटी अभी हमारे हाथ में है।
प्रेसिडेंट वाला मेंशन है भाई, यहाँ पे कुछ होना नहीं चाहिए। बाकी ट्रक देख रहे हो क्या बढ़िया सा ट्रक लेकर आया है, ये पक्का मिलिट्री से लेकर आया होगा। एंड अपनी सिक्योरिटी ट्रक के अंदर ही है, तो जल्दी जल्दी से मैंने बाहर निकल पाता हूँ। एंड पूरे के पूरे मेंशन पे अभी अपने को सिक्योरिटी चाहिए। तो अभी यार मैंने जैसे ड्राइवर को बोला, ड्राइवर ने तुरंत यार सारे के सारे सिक्योरिटी को भाई बाहर निकाल दिया। एंड ये सारे के सारे हमारी आर्मी वाले बंदे हैं, तुम लोग यहाँ देख रहे हो सबने सेम कपड़े पहन रखे हैं। और इतने बंदे काफ़ी रहेंगे इस वाले मेंशन के लिए, क्योंकि ये वाला मेंशन यार ज़्यादा बड़ा नहीं है। तो ठीक है यार, हमें बस इसको सेफ रखना है। बाकी जो काम से आया था गाइज मैंने वो काम वगैरह कर लिया है। बाकी फटाफट से यहाँ से निकलना पड़ेगा क्योंकि मुझे जाना है सीधे लेस्टर के पास। लेस्टर से चल के बात करते हैं। लेस्टर के लिए हम लोगों ने सबके लिए सिक्योरिटी का इंतजाम कर लिया है। ओके तो ड्राइवर एक काम कर दूँ, सारे के सारे बंदों को अच्छे से पोजीशन पे लगा दे भाई, ये मेंशन हम लोग को सेफ रखना है। बाकी जब तेरा काम हो जाए या तो तू लेस्टर के घर आ जाना या फिर तू यहीं पे मेरा इंतजार कर। फटाफट से निकलते हैं। यहाँ पे काफ़ी सारी गाड़ियाँ हैं। यहाँ देख रहे हो गाइस एक लैम्बोर्गिनी खड़ी है एंड सामने मेरे को एक मर्सिडीज की कार दिख रही है ना, इसी को चलाते हैं। इसमें अपनी सिक्योरिटी भी बैठ जाएगी। फटाफट से बैठो भाई, दोनों के दोनों बॉडीगार्ड्स को मैं कार में बैठाने वाला हूँ एंड गाड़ी मैं ड्राइव करूंगा। बाकी मैंने इन्हें अच्छे से समझा दिया है कि भाई कोई भी अगर मेरे आसपास आता है और अगर कोई अटैक करता है तो किसी को छोड़ना नहीं है, सीधे ख़त्म ही कर दे। ओके फटाफट से निकलते हैं। और ये देखो यार, ये रिपोर्टर्स ना चौबीस घंटे यहाँ पे रहते हैं, हद है यार। तुम लोग देख रहे हो अभी भी ये खड़े हैं। मैं जहाँ पे भी जाता हूँ ये लोग जाते आते जाते भाई मेरे फोटोज़ वगैरह video वगैरह लेते रहते हैं कि ऐसा तो नहीं है कि यही फ्रैंकलिन को इन्फॉर्मेशन दे रहे हो यार, ऐसा होगा नहीं क्योंकि ये लोग बस अपनी न्यूज़ के लिए यहाँ पर आते हैं। बहुत सही, तो फटाफट से यार मर्सिडीज़ को भगाते हैं। ये गाड़ी कौन लेकर आया मेरे को नहीं पता, बट ये काफ़ी स्लो चल रही है यार, इसकी स्पीड बहुत कम है। बाकी यार ये प्रेसिडेंट वाला मेंशन काफ़ी ज़्यादा नज़दीक में है, तुम लोग देखो सामने वाइट हाउस भी है। पर अभी मुझे जाना है सीधे लेस्टर के पास और लेस्टर अपनी गवर्नमेंट फैक्ट्री में ही है। वहाँ पे वो हैकर को ढूंढने की कोशिश कर रहा है क्योंकि लास्ट वाले एपिसोड में चाइनीज़ गैंग के बेस से उन लोग को यार एक हार्ड ड्राइव मिली थी, जिस हार्ड ड्राइव को हैक करके शायद कुछ तो इन्फॉर्मेशन अपने को मिलने वाली है। लेस्टर ने ऐसा ही मेरे से बोला था। ओके फटाफट से गाड़ी को भगाते हैं, जल्दी से चलते हैं गाइज लेस्टर के पास। वो भी हम लोग यार लेस्टर की गवर्नमेंट फैक्ट्री में पहुंचने वाले हैं और गाइस जल्दी से चल के यार उससे बातचीत करते हैं। लेस्टर पिछले दो दिनों से यहाँ पे लगातार काम कर रहा है, मतलब दिन रात लगाकर भाई हैकर को ढूंढ रहे हैं, पर हमें कुछ पता ही नहीं लग रहा है। वो हार्ड ड्राइव मिली थी लेस्टर, उसने हार्ड ड्राइव को हैक तो कर लिया है, बस अभी पता करना है कि यार आखिरकार हार्ड ड्राइव में है क्या। हैकर की बस हमें लोकेशन मिल जाए गाइस, हमें बस हैकर चाहिए। और एक मिनट, तुम लोग यहाँ देख रहे हो, यहाँ पे अपने आर्मी के कुछ बंदे खड़े हुए हैं। ओके बहुत सही, ये काम लेस्टर ने काफ़ी ज़्यादा बढ़िया किया है क्योंकि यार हैकर जब से किडनैप हुआ है ना, हमें सबकी बहुत ज़्यादा टेंशन हो गई है। हमारी टीम यार हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसीलिए हम लोगों ने सबको यार सिक्योरिटी दे दी है। बहुत सही, बॉडीगार्ड्स तो मेरे साथ जाएंगे, बस दो ही बंदे बुलाए थे।
वैसे लेस्टर को मैंने बोला था, ओके एक बंदा यहाँ पे खड़ा हुआ है, बहुत सही, एक बंदा यहाँ पर है। लेस्टर की गवर्नमेंट फैक्ट्री में चार बंदे हैं। ओके तो ये रहा लेस्टर। अभी लेस्टर कुछ पता लगा क्या यार, तू दो तीन दिन से यहीं पे काम कर रहा है, घर तो चला जाता, आराम कर ले, हैकर को हम लोग ढूंढ लेंगे, तू टेंशन मत ले। तो अभी मेरी लेस्टर से यार बातचीत होगी और गाइस लेस्टर ने मेरे को एक शॉकिंग चीज बताई है। लेस्टर बता रहा है कि यार चाइनीज गैंग के अड्डे से जो हार्ड ड्राइव मिली थी ना, उस हार्ड ड्राइव में हैकर की कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, बल्कि उसमें फ्रैंकलिन की इन्फॉर्मेशन है। तो मैंने इसको बोला आखिरकार उसमें फ्रैंकलिन के बारे में क्या है, जल्दी से बताओ। तो पहले मुझे लगा था हो सकता है कि पैसे गोल्ड की इन्फॉर्मेशन होगी, पर लेस्टर बता रहा है उसके अंदर एक अटैक का पूरा का पूरा प्लान है। फ्रैंकलिन बहुत जल्दी लॉस सैंटोस आने वाला है और वो लॉस सैंटोस में कुछ बहुत तगड़ा प्लान कर रहा है, कुछ बहुत बड़ा तबाही मचाने वाला है, उसे रोकना पड़ेगा। लेस्टर बोल रहा है कि हमें फ्रैंकलिन से बहुत बड़ा खतरा है, क्योंकि फ्रैंकलिन हमारे सारे मूव के बारे में जानता है, वो हमारे टीम मेंबर्स को जानता है, उनकी पावर के बारे में जानता है, उसे पता है माइकल क्या सोच सकता है, लेस्टर क्या सोच सकता है, वो हमसे एक कदम आगे चल रहा है। इसीलिए उसने पॉलिटिशियन को हमारे चक्कर में लगा दिया, हम पॉलिटिशियन के पीछे पड़े रहे, पर फ्रैंकलिन ने कुछ तगड़ा प्लान किया है और हमारे पास पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं है, क्योंकि जब तक लेस्टर हार्ड ड्राइव को हैक कर रहा था आधा डेटा रिमूव हो गया था। तो लेस्टर कुछ भी कर भाई, पता लगा, क्योंकि फ्रैंकलिन ने अगर लॉस सैंटोस में तबाही मचाई, कुछ भी किया तो हम सब बहुत बड़ी मुसीबत में पड़ जाएंगे। मैं प्रेसिडेंट हूँ, तू पॉलिटिशियन है और हमें लॉस सैंटोस से प्यार है, तो लॉस सैंटोस को और उसकी पब्लिक को बचाना होगा। कुछ भी कर और हैकर का मुझ पर छोड़ दे, हैकर को मैं ढूंढ लूंगा। बाकी बॉडीगार्ड्स तुम लोग लेस्टर के साथ रहो, इसकी जान खतरे में है, ये यहीं पे रहने वाला है, कुछ भी हो जाए लेस्टर को सेफ रखना। बॉडीगार्ड्स को गाइज मैं यहीं पे छोड़कर जा रहा हूँ, क्योंकि मैं बॉडीगार्ड्स और हायर कर लूंगा यार, अपने पास बहुत सारे बंदे हैं। लेस्टर कहीं नहीं जाने वाला, लेस्टर यहीं पे रहेगा एंड उसे अभी फ्रैंकलिन के प्लान के बारे में पता लग गया है तो उसकी जान खतरे में है, इसलिए जितनी ज़्यादा हो सकता है उतनी सिक्योरिटी हम लोग यहाँ पर रखने वाले हैं। और गाइज जो इन्फॉर्मेशन मेरे को मिली है हमें अपनी पूरी टीम को देना होगा। आखिरकार ये ये फ्रैंकलिन के दिमाग में चल क्या रहा है गाइज, वो करना क्या चाहता है, क्योंकि इतने टाइम से वो शांत बैठा हुआ है लिबर्टी सिटी में छुपकर, तो हमें लगा था वो हमारे डर से नहीं आ रहा है, पर वो तो कुछ और ही प्लान बना रहा था। और अगर चाइनीज गैंग के अड्डे से हमें वो हार्ड ड्राइव नहीं मिलती तो शायद कुछ पता भी नहीं लग पाता। और अगर चाइनीज गैंग के अड्डे से गाइज हमें हार्ड ड्राइव मिली है तो शायद वहां से हमें कुछ ना कुछ और इन्फॉर्मेशन मिले। मैं एक काम करता हूँ गाइज, पहले चाइनीज गैंग के एरिया में चलते हैं, वहां पे मेरे को बहुत सारे लोग मिल जाएंगे जिनसे मैं पूछताछ कर सकता हूँ एंड शायद वहां पे मेरे को फ्रैंकलिन का कुछ प्लान पता लग जाए कि फ्रैंकलिन लॉस सैंटोस कब आने वाला है। बस इतना भी पता लग गया ना तो गाइस हम लोग पहले से तैयारी करके रख सकते हैं। एक तो लॉस सैंटोस इतना बड़ा है यार, देखो हम लोग पूरे लॉस सैंटोस को नहीं बचा सकते, पर हमें कोशिश तो करनी ही पड़ेगी, क्योंकि अभी माइकल कोई नॉर्मल इंसान नहीं है भाई, माइकल लॉस सैंटोस का प्रेसिडेंट है, माइकल की जिम्मेदारी है पूरे लॉस सैंटोस को बचाने की। चाइनीज गैंग के एरिया में चलते हैं, मुझे पता है मैं जाऊंगा तो वो लोग मेरे से आराम से बात तो बिल्कुल नहीं करने वाले, पर जो भी होगा मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है, मुझे चल के अभी पता तो करना ही पड़ेगा।
ओके तो गाइस अभी मैं चाइनीज़ गैंग के एरिया में आ चुका हूँ, तुम लोग यहाँ देख रहे हो दो बंदे मेरे को नजर आ रहे हैं। मैं आराम से इन लोगों से बात करूंगा। वैसे मेरे पास गन वगैरह है ना, चलो सारी चीज़ें हैं, मैं कोई लफड़ा नहीं चाहता, मैं आराम से इनसे बात करता हूँ चल के। तो अभी आराम आराम से भाई इन लोगों के पास चलते हैं, चल के बात करते हैं। ओके तो मैं पहले ही बता दूं मैं कोई लफड़ा करने नहीं आया हूँ, मुझे बस इतनी इन्फॉर्मेशन चाहिए। भाई भड़कने की कोई ज़रूरत नहीं है मुझे, देख बस इतनी इन्फॉर्मेशन चाहिए। अगर तुम्हें फ्रैंकलिन के प्लान के बारे में कुछ भी पता है तो मुझे बताओ, तुम्हें जितना पैसा चाहिए पैसा ले लो। भाई मुझे पता करना है यार, ये लोग बोल रहे हैं कि यहाँ से प्रेसिडेंट चला जाए, हम लोग कुछ नहीं बताने वाले। इन्हें पता है कि मैं प्रेसिडेंट हूँ, पर फिर भी ये लोग डर नहीं रहे क्योंकि गैंग वाले तुम्हें पता है बहुत ज़्यादा खतरनाक होते हैं। ओके ये लोग प्यार से तो नहीं मानने वाले, पर अगर मैंने एक को भी मारा गाइस यहाँ पे बहुत सारे लोग आ जाएंगे, पर मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है। अगर लोग प्यार से नहीं मान रहे तो मुझे अपने तरीके से पूछना ही पड़ेगा। फटाफट से बता दो, मेरा दिमाग खराब हो रहा है। मैं बस यहाँ पे इंफॉर्मेशन, मुझे लड़ना नहीं है भाई, एक सेकंड में मना कर रहा हूँ ना, मुझे लड़ना नहीं। तुम लोग गन निकाल रहे हो, एक मिनट, तुम अगर गन निकालोगे तो गन तो मुझे भी निकालनी पड़ेगी, कोई दिक्कत नहीं है। लॉस सैंटोस की पब्लिक को तो मैं संभाल ही लूंगा। मैं बोल दूंगा कि यार यहाँ पर कुछ तगड़ा प्लान चल रहा था, इसीलिए प्रेसिडेंट को खुद यहाँ पर इन्हें आकर खत्म करना पड़ा। ओके गाइस तुम लोग देख रहे हो यार, प्यार से बात करने आओ। चाइनीज गैंग वाले बंदे कुछ तो पक्का जानते हैं, इसीलिए इन्हें पता था कि हम लोग यहाँ पर आएंगे और ये हमें बताना नहीं चाहते, इसीलिए यहाँ पर लड़ाई चालू कर दी इन लोगों ने। यहाँ तुम लोग देख, इतने सारे बंदे, ये लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे इतने सा... वो देखो भागने की कोशिश कर रहा है भाई। इतने सारे बंदे एक जगह पे क्या कर रहे हैं गाइस? इनके पास कोई ना कोई तगड़ी इंफॉर्मेशन है, तब ये सारे एक जगह पे हैं। पहले इन सबको ठिकाने लगाता हूँ, बहुत से, इनमें से कोई नहीं बचना चाहिए, सबको मारूंगा मैं। इंफॉर्मेशन तो मैं ले लूंगा, पर पहले जितने भी बंदे मेरे को यहाँ पे नजर आ रहे हैं ना, इन सबको टपकाता हूँ। ये देख रहे हो, निकल यहाँ से। बाकी गाइज मैं फटाफट से कैप्टन को कॉल करता हूँ, कैप्टन को यहाँ बुलाता हूँ, क्योंकि ये सिचुएशन कैप्टन ही हैंडल कर सकता है। यहाँ पे एक तरीके से गैंग वॉर ही हो चुका है। बहुत सही, मैं काम करता हूँ गाइस, फटाफट से कैप्टन को कॉल लगाता हूँ और कैप्टन को जल्दी से यहाँ पे बुलाता हूँ। तो अभी मैंने कैप्टन को कॉल कर दिया है, कैप्टन को मैंने बोला है चाइनीज गैंग के एरिया में आए, एक लफड़ा हो गया है। तो भाई कैप्टन एकदम शॉक हो गया कि आखिरकार मैं वहां पे कर क्या रहा हूँ, मुझे तो व्हाइट हाउस पे होना चाहिए था। तो मैंने उसे अभी बताया नहीं है कि यार यहाँ पे चल क्या रहा है, व्हाइट हाउस से भी ज्यादा जरूरी है कि यहाँ पर प्रॉब्लम हो गई है। ओके तो यहाँ के तो सारे के सारे मैंने चाइनीज गैंग वालों को टपका दिया, पर गाइज यहाँ पे और भी बंदे होंगे। अगर मैं एक भी बंदे को पकड़ लेता हूँ तो मैं इन्फॉर्मेशन आराम से निकलवा लूंगा। एक सेकेंड, भाई यहाँ तो कोई भी नहीं है। वो रहे वहां पे कुछ बंदे, मैं इन लोगों से पता करता हूँ। ओके ये लोग यहाँ पे वर्कर्स लग रहे हैं, पर गाइज ये लोग वर्कर्स नहीं है, इनमें से कोई ना कोई मेरे को इन्फॉर्मेशन जरूर बताएगा। हेलो एक सेकंड यार, भाग नहीं, मैं गोली गोली चला दूंगा, भागने की कोई जरूरत नहीं है। एक सेकंड, कर क्या रहे हद यार ये यार मैंने बोला था ना गाइस यहाँ पे चाइनीज गैंग के और भी लोग हैं। हद है यार, किसी एक को भी जिंदा पकड़ना बहुत मुश्किल है क्योंकि ये लोग लगातार गोलियां चला देते हैं। ये देख रहे हो, मैं इन्हें जिंदा पकड़ू तो पकड़ू कैसे यार। मैं एक काम करता हूँ गाइस, किसी एक के पैर पे गोली चलाता हूँ। एक सेकंड पहले मैं इन्हें इस साइड में बुलाता हूँ। बहुत सही, जैसे ये लोग इस साइड में आएंगे मैं किसी एक के पैर पे गोली चलाऊंगा एंड मुझे उसे जिंदा पकड़ना है। ओके आजा बेटा, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, अंदर आओ, निकल यहाँ से। एक तो गया, एक को मैंने जिंदा पकड़ लूंगा। इसके मैंने पैर में गोली चलाई है गाइस, ये मरा नहीं है। आ जा बेटा, निकल यहाँ से। जब तक कैप्टन आएगा गाइस मैं फटाफट से उसको खड़ा करता हूँ और उससे बात करता हूँ। अबे है कौन सा, ये ब्लैक वाला है ना? हाँ, इसी बंदे को मैं उठाता हूँ और इससे पता करता हूँ, इस, इसके पास जरूर कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन होगी। तो अभी गाइस चाइनीज गैंग के एक बंदे को मैंने यहाँ पे उठा लिया है। इसके पैर में बहुत सारी गोलियां लगी हुई है और ये मेरे से बार बार एक ही चीज बोल रहा है कि माइकल इसे प्लीज छोड़ दे, इसे हॉस्पिटल जाना है, नहीं तो ये मर जाएगा। देख मैं तुझे हॉस्पिटल खुद लेकर जाऊंगा, मेरे को तेरे से पर्सनल दुश्मनी नहीं है, मुझे बस इतना जानना है अगर तेरे पास फ्रैंकलिन को लेकर कोई भी इन्फॉर्मेशन है तो मेरे को जाननी है, और अगर तूने झूठ बोला तो मैं तेरे को शूट कर दूंगा, कोई बचाने नहीं आने वाला। तुझे पता है कि मैं चाहूँ जितने बंदों को मार दूं, मुझसे पूछने वाला कोई भी नहीं है। तो जल्दी से सच्चाई बताओ कि आखिरकार तेरे को पता क्या है। तो अभी गाइस काफी देर पूछताछ करने के बाद फाइनली मेरे को इससे कुछ इन्फॉर्मेशन तो मिली है, पर ये बंदा मेरे को सब कुछ बताने को तैयार नहीं है। ये मेरे किसी काम का नहीं। और एक मिनट यार, ये पीछे से कौन गोली चला रहा है यार? हद है भाई, लोग कहां कहां से आ रहे हैं। निकल यहां से। वहां देख रहे हो गाइस गाड़ियां ले लेकर आ रहे हैं। अबे कितने लोग हैं भाई, ये चाइनीज गैंग वाले क्या कर रहे हैं भाई? कहां पे भरे हुए लोग समझ में नहीं आ रहा, पता नहीं कहां कहां से निकल निकल के आ रहे हैं। ओके एम्बुलेंस को किसने बुलाया? निकल यहां से। ये देखो गैंग वाले लोग भागने की कोशिश कर रहे हैं, पर ये अब मेरे हाथ से बच नहीं पाएंगे। ओके तो गाइज मेरे को इन्फॉर्मेशन तो मिली है, तो यहाँ पर मेरे को फ्रैंकलिन के बारे में इन्फॉर्मेशन नहीं मिली, पर ऐसे एक बंदे के बारे में पता लगा है जो फ्रैंकलिन के बारे में बता सकता है। तो चाइनीज गैंग वाले बंदे को पता था कि वो मेरे से अगर झूठ बोलेगा तो मैं उसे जान से मार दूंगा, इसीलिए उसने अपनी जान बचाने के लिए मेरे को सारी चीजें बता दी। बोल रहा था कि अगर फ्रैंकलिन के बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए तो माइकल लेमार के पास जाए, उसके पास सारी इन्फॉर्मेशन है कि फ्रैंकलिन कहाँ पे है, क्या कर रहा है, सब कुछ लेमार को पता है। सो गाइज अभी मुझे पता है कि यार कौन बंदा हमें लेमार के पास लेकर। तो गाइज अभी मेरे को इनको छोड़कर सीधे लेमार के पास जाना चाहिए। और एक मिनट, मेरी गाड़ी पीछे खड़ी है ना, और एक मिनट ये लोग फिर से आ गए। मैंने तुम लोग को समझाया ना, निकल लो यहाँ से चुपचाप, इससे पहले मेरा दिमाग खराब हो जाए। एंड वो अपनी गाड़ी है ना गाइज पीछे, हाँ मेरी कार है, फटाफट से इसको लेते हैं। और एक मिनट, मुझे लेमार के पास जाने से रोक तो नहीं रहे लोग, कहीं नहीं पता लग गया वो लेमार के बारे में। गाइज मुझे लेमार के पास जाना है, उससे मेरे को इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी फ्रैंकलिन के बारे में। यार मेरे दिमाग में पहले क्यों नहीं आया? लेमार को मैंने पकड़ा तो था, पर लेमार बोल रहा था कि उसका फ्रैंकलिन से कोई लेना देना नहीं है, पर चाइनीज गैंग वाला बंदा बता रहा था कि लेमार इनके पास आया था फ्रैंकलिन का प्लान लेकर, और लेमार ने इन्हें काफी ज्यादा पैसे दिए हैं। मतलब लेमार फ्रैंकलिन के साथ मिलकर काम कर रहा है। भाई वो पुराने दोस्त भी तो हैं।
यार मैंने पहले क्यों नहीं सोचा, ना लेस्टर ने सोचा था। हद है यार, लेमार को पकड़ना पड़ेगा, हमें सारी इन्फॉर्मेशन वैसे मिल जाएगी। निकल यहाँ से। ओके फटाफट से गाड़ी में बैठते हैं। कैप्टन भी कुछ ही देर में यहाँ पे पहुंच रहा होगा। बहुत सही, इनमें से किसी को नहीं छोड़ना है, जितने भी बंदे मेरे को यहाँ पे नजर आ रहे हैं ना गाइस, सबको मारना पड़ेगा। ओके तो फटाफट से एक काम करते हैं, गाड़ी में बैठते हैं, गाड़ी को साइड में लगाते हैं। ओके मैं एक काम करता हूँ, गाड़ी को पहले मैं साइड में लगा देता हूँ, यहाँ पे लगा देता हूँ एंड कैप्टन का इंतजार करता हूँ। जैसे कैप्टन आता है, कैप्टन को लेकर लेमार के पास चलता हूँ, क्योंकि मुझे पता है लेमार झूठ बोलेगा और उससे सच्चाई उगलवानी ही पड़ेगी। एक काम करते हैं, गाड़ी को यहाँ पे लगाते हैं और कैप्टन का इंतजार करते हैं। तो अभी मैं यार यहाँ पर काफी देर से खड़े होकर कैप्टन का इंतजार कर रहा था और फाइनली गाइस कैप्टन का कॉल आ चुका है। कैप्टन बोल रहा है कि माइकल है कहाँ पे, वो चाइनीज गैंग के एरिया में है। तो मैंने उसको बोला ठीक है तू बाहर के साइड ही रहे, मैं कुछ ही देर में आया। ओके तो फटाफट से चलते हैं। और एक मिनट, ये गाड़ी किसकी है? अबे ये तो कैप, अबे यार कैप्टन तू बाहर खड़ा था, मुझे लगा तू यार रोड के साइड है। ठीक है कैप्टन तू यहाँ पर आकर तूने काफी सही किया। बाकी जो भी यहाँ पे सिचुएशन है ना भाई उसको कंट्रोल कर, बोल दे कि यार गैंग वॉर हुआ था इसीलिए काफी सारे चाइनीज गैंग के बंदे मर गए हैं। बाकी हमें ना अभी लेमार के पास चलना होगा, क्योंकि लेमार के पास फ्रैंकलिन को लेकर सारी इन्फॉर्मेशन है और बाकी बातें मैं तेरे को रास्ते में बताऊंगा। फ्रैंकलिन लॉस सैंटोस में तबाही मचाने वाला है। गाइस अभी हम लोग कैप्टन की गाड़ी से जाएंगे और क्या कर रहा है भाई, आकर बैठ जल्दी। तो अभी मैंने गाइस कैप्टन को बिठा लिया है। कैप्टन को मैं रास्ते में सारी चीजें बता दूंगा। देख कैप्टन एक बहुत बड़ी गड़बड़ी हो गई है, हम लोग पॉलिटिशियन के पीछे पड़े हुए थे और फ्रैंकलिन ने यहाँ पर, फ्रैंकलिन कुछ ही टाइम में लॉस सैंटोस आने वाला है, हमें नहीं पता वो कब आएगा, पर लॉस सैंटोस जब भी आएगा लॉस सैंटोस में कुछ बहुत बड़ी तबाही करने वाला है। तो हमारे पास बहुत कम टाइम है उसे रोकने का, तो इसीलिए मैं यहाँ पे डायरेक्टली आ गया यार। ना मैं साथ अपनी आर्मी को लेकर आया, ना मैंने अपनी टीम को बोला, मैं डायरेक्टली अकेले यहाँ पर आ गया था। और अभी जाना है हमें लेमार को पकड़ने। लेमार के पास फ्रैंकलिन को और सारी इन्फॉर्मेशन है, ये मुझे चाइनीज गैंग वालों ने बताया है। तो फटाफट से चलते हैं, लेमार को पकड़ते हैं। और अभी ना हम लोग प्यार से बात तो बिल्कुल भी नहीं करने वाले। मैंने पिछली बार गाइस उसे छोड़ दिया था, पर इस बार अगर लेमार ने मुझे सच्चाई नहीं बताई तो मैं उसे ना कैप्टन के हवाले कर दूंगा, कैप्टन अपने आप पूछ लेगा। ओके तो गाइस अभी हम लोग फ्रैंकलिन के पुराने वाले घर की तरफ आ चुके हैं। लेमार को मैं कॉल करता हूँ और इसी साइड बुलाता हूँ। बहुत से गन अंदर रख लेता हूँ। इस एरिया के लोगों को ना ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ता प्रेसिडेंट को लेकर। कैप्टन तू एकदम तैयार रहना, यहाँ पर कुछ भी हो सकता है। मैं लेमार को कॉल कर रहा हूँ और लेमार को फ्रैंकलिन के घर पे बुलाता हूँ। सो अभी मैं यार काफी देर से लेमार को कॉल लगा रहा हूँ, मैंने करीब दस कॉल कर दिए, पर गाइस लेमार हमारे फोन ही नहीं उठा रहे और अब तो उसने फोन काटने चालू कर दिए हैं। मतलब लेमार को शायद इन्फॉर्मेशन वगैरह मिल गई होगी कि चाइनीज गैंग से हम लोग को पता लग गया है। भाई लेमार बेटा तू कहाँ तक छुप कर बैठेगा, मैं तेरा पता तो लगा ही लूंगा। यार कैप्टन एक गड़बड़ी हो गई है, लेमार ने हमें धोखा दे दिया है, वो हमारा फोन नहीं उठा रहा है। तो एक काम कर, अपने पुलिस स्टेशन में अगर कोई हैकर वगैरह तेरे जान पहचान का है उसे कॉल कर, लेमार के फोन को ट्रैक करो, लेमार का मुझे पता चाहिए। बाकी फ्रैंकलिन की ये आंट का घर है ना, एक बार चेक कर लेता हूँ। अगर फ्रैंकलिन की आंट हुई तो हम लोग थोड़ी पूछताछ तो यार देखो कर ही सकते हैं। वैसे मुझे नहीं लगता कि फ्रैंकलिन यहाँ पर आया होगा। ओके गाइस घर काफ़ी ज़्यादा गंदा लग रहा है, मुझे नहीं लग रहा कि घर पे काफ़ी टाइम से कोई आया है यहाँ पर।
ओके कोई भी नहीं है। तुम लोग देख रहे हो पूरा का पूरा घर गंदा पड़ा हुआ है। एक सेकेंड, यहाँ पे कबाड़ वगैरह किसी ने बैग वगैरह पैक कर रखे हैं। भाई ये वाला रूम भी खाली है, फ्रैंकलिन की आंट भी नहीं है, मतलब ये वाला घर भी खाली कर दिया क्या उन लोगों ने? एक सेकेंड, यहाँ से डोर लॉक हो रखा है, यहाँ कुछ भी नहीं है यार, हमें चलना पड़ेगा। मुझे लेमार का पता लगाना है, अगर लेमार हमें मिल जाता है तो शायद हमें फ्रैंकलिन भी मिल जाए। लेमार बेटा तूने अच्छा नहीं किया हमें धोखा देकर, तू भी हमारे हाथ से ज़रूर मरेगा। फटाफट से निकलते हैं गाइस, अपना टाइम हम लोग यहाँ पे वेस्ट नहीं कर सकते। अच्छा लगा गाइस मैं चाइनीज गैंग के एरिया में चला गया और एक मिनट यहाँ देख रहे हो भाई कैप्टन की जी वैगन इतनी ज़्यादा बढ़िया है कि आते जाते लोग इसे देख रहे हैं एंड सारे लोग फोटो ले रहे। अरे मैडम लिफ्ट लेनी है क्या? हद है यार। भाई कैप्टन की जी वैगन है बहुत ज़्यादा बढ़िया। बाकी कैप्टन कुछ भी कर यार, लेमार का पता लगा, क्योंकि लेमार के बारे में किसी और को तो पता होगा नहीं, नहीं तो हम लोग पूछताछ कर लेते। एंड ये रहा अपना नया वाला कार शोरूम यार, इसे ओपन करने का भी टाइम हो नहीं पा रहा है, इसे भी जल्दी ओपन करना है, पर इसे हम लोग बाद में ओपन करेंगे। फ्रैंकलिन का पहले पता लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फ्रैंकलिन लॉस सैंटोस में पता नहीं यार क्या करने वाला है, उस मैसेज में क्या लिखा था। लेस्टर पूरा यार मैसेज भी तो नहीं पढ़ पाया क्योंकि हार्ड ड्राइव यार किसी ने पूरी की पूरी डेटा रिमूव कर दिया। अगर पूरा मैसेज पढ़ लेता तो भी हमारा काम हो जाता, पर चलो ठीक है यार, कम से कम हमें उसके प्लान के बारे में थोड़ा पता तो लगा है कि वो लॉस सैंटोस आने वाला है। तो अभी गाइस हम लोग सबसे पहले जा रहे हैं हैकर के पास, क्योंकि कैप्टन ने एक हैकर के बारे में पता लगा लिया और जैसी कैप्टन ने मेरे को नाम बताया ना गाइस, उस हैकर को मैं भी जानता हूँ। मैंने उससे पहले एक काम तो करवाया, मतलब काफ़ी टाइम पहले। वो हैकर उतना तगड़ा तो नहीं है पर हाँ हैकिंग वगैरह कर लेते हैं। और सबसे अच्छी बात है कि वो लाइफ इन्वेंटर ऑफिस में ही है। वैसे ज़्यादातर हैकर वहीं काम करते हैं ऑफिस के अंदर ही। फटाफट से चलते हैं, कैप्टन ने उसे कॉल कर दिया है कि हम लोग तो इससे मिलने आ रहे हैं और जल्दी से हमें लेमार का पता लगाना है। ओके तो गाइज ये रहा लाइफ इन्वेंडर ऑफिस। फटाफट से काम करते हैं, गाड़ी को यहाँ पे लगाते हैं। कैप्टन जल्दी से आ क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं है। वो ऑफिस के ऊपर ही हम लोग को मिलेगा। उसे नहीं पता है कि प्रेसिडेंट उससे मिलने आ रहा है। अबे हटे जा, इसकी तो ऐसी की तैसी। अबे हटे जा, सामने से एक पंच अभी पड़ता। भाई जैसे उसने देखा कि प्रेसिडेंट है पीछे, सीधे भागना स्टार्ट कर दिया। देख रहे हो पीछे कैप्टन भी आ रहा है। एक तो मैं उसे वहीं पे पीटता और सीधे जेल में भी डाल देते। कैप्टन अपने साथ में ही घूम रहा है, पर अभी हमें कोई लड़ाई झगड़ा नहीं करना है, हमें बस लेमार की लोकेशन पता लगानी है। इस वाले ऑफिस में गाइज मैं बहुत टाइम के बाद आ रहा हूँ। पहले हम लोग यहाँ पर अपने हैकर्स से मिलने आते थे, फिर तो हम लोगों ने परमानेंट अपने साथ ही रख लिया। अभी अपने पास एक ही हैकर बचा था, वो भी यार अभी किडनैप हो चुका है, उसका भी पता लगाना है। ओके तो गाइज अभी हम लोग ऑफिस में आ चुके हैं। यहाँ पे ये जितने भी लोग काम कर रहे हैं ना, ये दिखने में एकदम नॉर्मल से वर्कर्स लगते हैं, पर गाइज ये सारे के सारे हैकर्स हैं। और जिस हैकर से हम लोग मिलने आए हैं वो खड़ा है सामने ग्रीन जैकेट में।
ओके पहले से तो काफ़ी चेंज लग रहा है यार, मुझे लगता है कि काफ़ी तकड़ा हैकर बन गया है, देखने में तो ऐसा ही लग रहा है। फटाफट से इससे बात करते हैं एंड पता करते हैं लेमार का पता लगा सकता है नहीं लगा सकता। तो अभी हमारी हैकर से यार बातचीत होगी और गाइस जैसी मैंने इसको बोला कि यार हमें एक लोकेशन चाहिए, एक बंदे का नंबर हम तुझे बता रहे हैं, हमें उसकी लोकेशन ट्रैक करके बता कि यार वो आखिरकार है कहाँ पे। तो हैकर बोल रहा है कोई दिक्कत नहीं है यार, ये तो एक मिनट में हो जाएगा। कैप्टन अभी लेमार का नंबर वगैरह हैकर को दे रहा है। मतलब यार ये बंदा पहले से काफ़ी तगड़ा बन चुका है, पहले ये इतनी बढ़िया हैकिंग नहीं करता था पर अब ये सीख गया है। तो अच्छा है यार, आगे भी हमारे काम आएगा। वैसे भी यार हमें हैकर्स वगैरह चाहिए ही चाहिए। अभी हमारे पास सिर्फ दो रह गए हैं, एक है लेस्टर और एक है अपना हैकर जो अभी गायब हो चुका है। बस यार कैप्टन इससे बातचीत करके भाई लेमार का पता लगा ले। तब तक मैं एक काम करता हूँ, थोड़ी देर यहाँ पर इंतजार करते हैं। सो अभी मैं यार सोफे पे बैठने जा रहा था और गाइस इतनी देर में यार लाइफ इन्वेंटर ऑफिस के ऊपर कोई आया और ये बंदा मेरे फोटोज और video बना रहा है। हद है यार, मुझे लगता है गाइस इसने मेरे को पहचान लिया है कि यार माइकल अपना प्रेसिडेंट है। अभी मेरे को यहाँ से निकलना पड़ेगा। मैं सीधे जाकर अपनी गाड़ी में बैठ जाता हूँ। ओके बहुत सही। आ, ये तो यार फ्रंट गेट है, हम लोग इधर से नहीं आए थे ना, हम लोग बैक गेट से आए थे। मुझे जाकर गाड़ी में इंतजार करना पड़ेगा, कैप्टन कुछ ही देर में आ जाएगा। यहाँ पे तुम लोग देख रहे हो गाइस बहुत सारे लोग हैं एंड जितने भी लोग हैं ना ये सारे के सारे हैकर्स ही हैं। बहुत सही। तो एक काम करते हैं, हम लोग अपनी कार के अंदर बैठ जाते हैं। कैप्टन को मैं बोल दूंगा कि मैं कार के अंदर हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि यार कोई भी मेरे फोटोज और video बनाए और भाई सबको पता लग जाए कि हम लोग हैं कहाँ पे, क्योंकि प्रेसिडेंट को यार व्हाइट हाउस में रहना है, प्रेसिडेंट को लॉस सैंटोस की पब्लिक के लिए काम करना है, पर हम लोग यहाँ पे फ्रैंकलिन का पता लगा रहे हैं। वैसे ये सब हम लोग लॉस सैंटोस के लिए ही कर रहे हैं, क्योंकि अगर फ्रैंकलिन लॉस सैंटोस में आकर भाई तबाही मचाता है, कुछ भी करता है, तो सबको बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। तो अभी मैं यार काफ़ी देर से कैप्टन का इंतजार कर रहा हूँ, पता नहीं ये रह कहाँ गया यार। मैं उसे कॉल भी कर रहा हूँ पर फ़ोन ही नहीं उठा रहा। भाई कहाँ चला गया? एक सेकंड यार, मेरे को चल के देखना पड़ेगा। भाई कुछ पता लगा या नहीं लगा? ओके ओके तो फाइनली गाइस कैप्टन आ चुका है। भाई कैप्टन यार कहाँ रह गया था, कब से तेरा इंतजार कर रहा हूँ। फटाफट से गाड़ी में बैठ और जल्दी से बता कुछ पता लगा या नहीं लगा। ओके जल्दी से हाँ, गाड़ी में बैठ के आराम से बात करता हूँ, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं तो इनके सामने बात करना बिल्कुल भी ठीक नहीं रहेगा। तो कैप्टन पहले मेरे को ये बताओ कि तुझे पता क्या लगा। तो अभी गाइस कैप्टन से मेरी बातचीत हो गई और कैप्टन बता रहा है कि यार लेमार की लोकेशन अभी फ्रैंकलिन के घर की दिखा रही है और हम लोग को फ्रैंकलिन के घर की तरफ जाना चाहिए, शायद लेमार वहीं पे ही है। ओके तो फटाफट से चल के चेक कर लेते हैं। भाई लेमार फ्रैंकलिन के घर पे है यार, ये चीज़ तो अपने को बहुत सही पता लगी है। उसको वहीं चल के दबोचते हैं। एक बार लेमार हाथ आ गया तो शायद फ्रैंकलिन के बारे में भी हम लोग को पता ही लग जाए। फटाफट से चलते हैं। फ्रैंकलिन का घर भाई माइकल के घर से ज़्यादा दूर नहीं है एंड बगल में ही माइकल का घर भी है। बहुत सी और एक सेकंड यार, जल्दी भगाने के चक्कर में ये गाड़ी कंट्रोल भी नहीं हो रही है।
ओके लेमार को बस पता ना लग जाए कि हम लोग वहां पे आ रहे हैं यार। ये हैकर भी काफी तगड़ा हो गया यार, उसने सिर्फ दो मिनट के अंदर यार यहाँ पे लेमार का पता लगा दिया। बस जल्दी से चल के लेमार को पकड़ना है, फिर सारी चीजें हमारे हाथ में आ जाएगी। कैप्टन देख कुछ भी हो जाए लेमार को भागने नहीं देना है, शूट कर देना उसे, पर जान से मत मारना, पैर में गोली मारना उसके, क्योंकि हमें वो जिंदा चाहिए, उससे इंफॉर्मेशन जो निकलवानी है। फटाफट से गाड़ी को भगाते हैं, जल्दी से चलते हैं गाइस फ्रैंकलिन के घर पे। अबे आराम से भाई, क्या सीन हो रखा है यार। तो अभी हम लोग यार फ्रैंकलिन के घर के पास पहुंच चुके हैं गाइस। फटाफट से फ्रैंकलिन के घर पे चलते हैं और हमें ना थोड़ा सा संभल के रहना होगा क्योंकि लेमार की फोन की लोकेशन यहीं की दिखा रही है और अगर लेमार यहाँ पे है तो भाई यहाँ पे कुछ ना कुछ गड़बड़ी हो सकती है। कैप्टन तेरे को थोड़ा संभल के रहना है भाई, फटाफट से गाड़ी से निकल, गन वगैरह पहले ही निकाल ले। और एक मिनट यार, गराज के अंदर कुछ मैंने देखा था अभी शायद। भाई गराज के अंदर यहाँ पे एक बाइक खड़ी हुई है, वो भी एक नॉर्मल सी बाइक। अगर सुपर बाइक या सुपर कार होती तो मैं समझ जाता कि फ्रैंकलिन की थी, पर फ्रैंकलिन को इस टाइप की गाड़ियों का शौक बिल्कुल भी नहीं था। ओके कैप्टन, गन वगैरह निकाल ले और आंखें खुली रखना क्योंकि फ्रैंकलिन के घर पे हमारे लिए खतरा भी हो सकता है। एकदम आराम आराम से हम लोग अंदर जाने वाले हैं। बहुत सही, गेट अगर लॉक हुआ तो हम लोग नीचे वाले रास्ते से जाएंगे, पर अगर गेट खुला हुआ तो हम लोग मेन गेट से। ओ भाई गेट भी खुला हुआ है, क्या बात है कैप्टन, आराम से आ जा, कोई गड़बड़ी नहीं चाहिए। लेमार को जिंदा पकड़ना है। वो एक मिनट, लेमार तो यहाँ नहीं है गाइस, कोई बंदा तो खड़ा है पर ये लेमार बिल्कुल नहीं लग रहा, तो इसको कुछ नहीं कहते। कैप्टन नीचे के साइड चलते हैं, पहले पहले हमें लेमार को ढूंढना है। बहुत सही, तो पहले चल के गाइस लेमार को देखते हैं। मुझे नहीं पता वो बंदा कौन है, उसको बाद में पकड़ेंगे। कि ऐसा ना हो कि हम लोग उस बंदे को पकड़ने जाए और लेमार उतनी देर में भाग जाए, क्योंकि लेमार अभी हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एकदम आराम आराम से, बिल्कुल भी आवाज़ नहीं करनी है, चुपचाप से एकदम नीचे जाना है और जाके लेमार को पकड़ना है। ओके बेडरूम में है क्या कोई? एक सेकेंड गाइस, फ्रैंकलिन के घर की साफ सफाई हो रखी है। तुम लोग यहाँ देख रहे हो फ्रैंकलिन काफ़ी टाइम से गायब है, बट उसका घर एकदम साफ है। इसका मतलब पक्का यहाँ पे कोई ना कोई रहता था। कहीं ऐसा तो नहीं है कि लेमार यहीं पे रह रहा हो और हमें पता ही ना हो। एक सेकेंड, यहाँ से पूरा का पूरा ग्लास लगा दिया गया। ओके मैं बाहर जा सकता हूँ, पता नहीं लग रहा है। बहुत सही, लेमार तो यहाँ पे नहीं है। एक मिनट, चॉप है क्या यहाँ पे? आराम से देखना पड़ेगा। वैसे चॉप को गाइस मैं कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा क्योंकि उसकी कोई गलती नहीं है। चॉप का घर भी नहीं है यहाँ पे। इसका मतलब फ्रैंकलिन ने चॉप को अपने पास बुला लिया, जहां पे भी वो होगा, लिबर्टी सिटी में या फिर वाइस सिटी, जहां पे भी होगा, चॉप उसके साथ ही है। अभी उस बंदे को पकड़ते हैं। आखिरकार वो बंदा है कौन जो फ्रैंकलिन के घर पे खड़ा हुआ है? मेरे को चल के देखना पड़ेगा। ये यार फ्रैंकलिन के जान पहचान वाला तो कोई नहीं लग रहा, क्योंकि फ्रैंकलिन के जितने भी जान पहचान के बंदे हैं मैं सबको जानता हूँ। ये आखिरकार है कौन? एक सेकेंड, इसको गोली से नहीं मारते हैं, इसे मैं डंडे से मारने वाला हूँ। एक सेकेंड यार, मेरा बेसबॉल का डंडा है ना यार, होना तो चाहिए। एक सेकेंड, इसी से निपटाता हूँ इसे, क्योंकि इसे मेरे को जान से ही नहीं मारना है, इसे बस पीट कर पूछताछ करनी है। एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, निकल यहाँ से। ओके इससे पहले ये पीछे मुड़कर देखता, मैंने सीधे से ठिकाने लगा दिया। कैप्टन एक काम कर, फटाफट से इस बंदे को उठा, इसे पता कर ये है कौन और यहाँ पे कर क्या रहा है। तो अभी गाइस कैप्टन ने इस बंदे को उठा लिया और तुम लोग यहाँ देख रहे हो इसकी डर से हालत खराब है क्योंकि इसने प्रेसिडेंट को पहचान लिया है। बाकी यार मैं इस बंदे को जानता नहीं हूँ, ये है कौन यार? कैप्टन तू जानता है क्या? भाई फ्रैंकलिन के साथ तो मैंने इसे कभी नहीं देखा। भाई तू है कौन पहले ये बता, नहीं तो तेरे को मैं यहीं पे शूट कर दूंगा। और तू यहाँ कर क्या रहा है? फ्रैंकलिन का दोस्त है, लेमार का दोस्त है, तू है कौन? तो अभी गाइस काफी देर इस बंदे से बातचीत करने के बाद मेरे को पता लगा है कि यार ये तो फ्रैंकलिन को जानता ही नहीं है, इसे पता ही नहीं है कि यार ये घर फ्रैंकलिन का है। तो ये बोल रहा है कि लेमार का दोस्त है और लेमार ने इसे यहाँ पे रहने को दिया है। वैसे ये लॉस सैंटोस का नहीं है, लॉस सैंटोस के बाहर का बंदा है और लेमार के लिए वेपन का इंतजाम कर रहा है। तो मैंने इसको बोला लेमार को वेपन चाहिए, तो ये बंदा बता रहा है कि हाँ भाई लेमार ने दो ट्रक भर के वेपन्स मंगवाए थे लॉस सैंटोस के बाहर से, जो कुछ ही टाइम में लॉस सैंटोस पहुंचने वाले हैं और जिनकी डील इसी बंदे ने कराई है। तो मैंने इसको बोला कि लेमार है कहाँ पे, तो लेमार गाइस वेपन की डील करने गया और उस बंदे को लोकेशन पता है। ये बता रहा है कि वुडन फैक्ट्री के पास की डील होने वाली है, लेमार वहीं पे मिलेगा और हम इसे छोड़ दें। कैप्टन इस पे भरोसा नहीं कर सकते, मैं इसे अपने साथ लेकर जाता हूँ वुडन फैक्ट्री की तरफ। तू एक पुलिस की टीम लेकर आ और जल्दी से जल्दी वहीं पे पहुंच, पुलिस वालों को कॉल कर, मैं इसे अपने साथ लेकर जा रहा हूँ और अगर इसने झूठ बोला तो मैं इसे वहीं पे खत्म कर दूंगा। अगर तूने झूठ बोला अभी भी तेरे पास टाइम है, सच्चाई बता दे, नहीं तो मैं तेरे को छोड़ूंगा नहीं। तो अभी कैप्टन अपनी पुलिस फोर्स को कॉल कर रहा है। बाकी इस बंदे को मैं अपने साथ लेकर जा रहा हूँ। भाई ये बंदा बोल रहा है कि अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ तो माइकल इसे खत्म कर दे, कुछ नहीं बोलेगा, पर अगर इसने सच बोला तो माइकल को इसे जिंदा छोड़ना होगा। मैंने कहा ठीक है यार डील डन है, तू हमारे साथ चल। तो दूर से बस लोकेशन बता कि वो लोग डील कहाँ पे कर रहे हैं। उसके बाद गाइस मैं इसे जिंदा छोड़ दूंगा क्योंकि मैं हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है, हमें बस लेमार चाहिए। पर इस बंदे से हमें बहुत तगड़ी इन्फॉर्मेशन मिली है यार। लेमार और फ्रैंकलिन मिलकर लॉस सैंटोस सिटी में दो ट्रक भर के वेपन्स मंगा रहे हैं। भाई दो ट्रक वेपन, समझ रहे हो तुम, मिलिट्री के पास भी इतने वेपन्स नहीं है, मतलब दो ट्रक वेपन तो कितने ज्यादा तबाही मचने वाली है। भाई लॉस सैंटोस बहुत बड़ी मुसीबत में है। अब ये बंदा कहाँ रह गया? एक सेकेंड, हेलो जल्दी आ भाई। ओ थी कहाँ से घूम कर आ रहा है, फटाफट से इसको बैठाते हैं, वुडन फैक्ट्री की तरफ चलते हैं। और गाइस मैं अभी ट्रेवर को भी कॉल करने वाला हूँ। ट्रेवर अपनी खतरनाक वाली आर्मी वाले बंदे लेकर वहां पे पहुंचेगा, क्योंकि अगर वहां पे दो ट्रक वेपन की डील हो रही है तो गाइस समझ सकते हो कि वहां पे कितने ज्यादा बंदे होंगे। और दो ट्रक वेपन सुनकर ही भाई कैप्टन डर गया है कि दो ट्रक वेपन अगर गैंग वालों को दे दिए या फिर किसी ने भी अपनी टीम बना ली तो लॉस सैंटोस में कितनी ज़्यादा तबाही मचेगी। हमें जल्दी से जल्दी इस डील को रोकना पड़ेगा कुछ भी करके, और ये खबर लॉस सैंटोस में फैलनी नहीं चाहिए तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। फटाफट से अपनी कार को भगाते हैं, जल्दी से चलते हैं गाइस वुडन फैक्ट्री की तरफ। और अगर वहाँ पे डील हो रही होगी तो मुझे उन्हें कैसे भी करके रोकना होगा। मेरे पास अभी इतना टाइम नहीं है कि मैं अपने टीम मेंबर्स को बुला लूँ। और एक मिनट यार, एक तो ये गाड़ी में पता नहीं क्या दिक्कत है, जैसे मैं तेज भगाने की कोशिश करता हूँ आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है। भाई सही में कैप्टन की कार है तो कैप्टन ही से चला पाता है।
मेरे बस की नहीं है। अपन लोग तो अपनी कार जो जी वैगन अपनी वाली है भाई उसे भगाते हैं। मैं उस गाड़ी को भी बाहर निकालूंगा यार, बहुत टाइम हो गया घर में ही खड़ी है, उसको भी बाहर निकालने का टाइम अभी आ चुका है। तो अभी हम लोग यार इस बंदे को लेकर वुडन फैक्ट्री की तरफ जा रहे हैं, पर ये बंदा बोल रहा है कि यार हम लोग वुडन फैक्ट्री में ना एकदम फ्रंट साइड से नहीं जा सकते, क्योंकि अगर किसी ने भी देख लिया तो गड़बड़ी हो जाएगी। तो मैं इसको पीछे की तरफ से ले जा रहा हूँ, मेरे को रास्ता याद तो है। अगर हम लोग यहाँ से रेलवे ट्रैक पकड़ते हैं तो गाइज ये ना सीधे वुडन फैक्ट्री के पीछे निकलता है। ओके तो मेरे को गाड़ी ऊपर के साइड चढ़ानी पड़ेगी। मैं बहुत टाइम पहले यहाँ से गया तो था, मेरे को ठीक से याद नहीं है, पर हम लोग को इसी रास्ते से जाना होगा क्योंकि वहाँ पे वेपन की एक बहुत बड़ी डील चल रही है। तो गाइज वहाँ पे बहुत सारे बंदे होंगे और मैं नहीं चाहता हूँ कि कोई भी हमें देख ले, गोलियाँ चलाए या फिर भाई लेमार हमारे हाथ से निकल जाए, क्योंकि लेमार को पकड़ना ही है। ये रेलवे ट्रैक मेरे को सीधे सीधे वहीं पे पहुंचाएगा वुडन फैक्ट्री के पीछे, मेरे को सीधे वहीं जाना पड़ेगा। इस बंदे को मैंने बोल दिया है कि अगर वहाँ पे बंदे निकलते हैं तो तू चुपचाप से निकल जाना, तेरे को मैं कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा, और अगर इसने कोई भी चालाकी दिखाई तो ये हमारे हाथ से बचेगा नहीं। ये लॉस सैंटोस के बाहर का बंदा है, तो यार ये हमारी बात सुन रहा है, इसे पता है कि माइकल को धोखा देगा तो माइकल इसके साथ क्या कर सकता है। बाकी मुझे गाड़ी को थोड़ा आराम से चलाना पड़ेगा, बस पीछे से कोई ट्रेन वगैरह ना आ जाए, नहीं तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। ओके तो गाइज ये टनल आ चुके हैं, इसके बाद एक और टनल है, इसके बाद शायद हम लोग वुडन फैक्ट्री की तरफ पहुंच जाएंगे। ये वाली टनल आप लोग को याद ही होगा, पहले हम लोग पुलिस से बचने के लिए इस साइड आते थे। और भाई ये गाड़ी यार मेरे बस की तो नहीं है चलना, भाई मैं कैप्टन को ये कार वापस कर दूंगा, फालतू में टूट फूट जाएगी। गाड़ी बहुत ज़्यादा प्यारी है, अभी अपनी जी वैगन होती ना भाई बहुत ज़्यादा प्यारी चलती, बट ये जी वैगन यार अपने से उतनी बढ़िया नहीं चल रही। ओके तो गाइज इस वाली टनल से हम लोग सीधे वुडन फैक्ट्री की तरफ पहुंच चुके हैं। मेरे को रास्ता याद था, पूरा देखो सामने वुडन फैक्ट्री। ओके तो एक काम करते गाइज, अपनी जी वैगन को चुपचाप से साइड में लगा लेते हैं, इसकी आवाज़ भी हुई तो भी गड़बड़ी हो जाएगी। अबे भाई शांत बैठ, डर मत तू। ओके तो गाड़ी को यहाँ पे लगाते हैं एंड एक बार चल के चेक कर लेते हैं। ओके फटाफट से गाड़ी में से उतर। ओके यहाँ पे कोई नज़र तो नहीं यार, और एक मिनट वहां सामने गाइस मेरे को कोई बंदा तो नहीं दिख रहा, पर दो ट्रक नजर आ रहे हैं। ओके भाई बहुत सारे बंदे हैं, वो देखो सामने एक ट्रक खड़ा हुआ है एंड एक वो ट्रक खड़ा है। ट्रक इतने ज्यादा बड़े हैं भाई कि दूर से नजर आ रहे हैं। और सामने गाइस मेरे को कुछ बंदे ग्रीन कपड़ों में नजर आ रहे हैं। ये बंदे तो वही है ना जो फ्रैंकलिन ने भेजे थे, इनके बारे में मेरे को डगन बॉस ने बोला था। ओके तो तेरी इन्फॉर्मेशन एकदम ठीक है, अभी चुपचाप से निकल जाए, कोई गड़बड़ी मत करना, लेमार को कॉल करने की कोशिश बिल्कुल मत करना, नहीं तो मैं तेरे को पकड़ के खत्म कर दूंगा। चुपचाप से यहाँ से निकल, तेरा काम हो चुका है।
अब मैं इन सबको देख लूंगा। गाइस यहाँ पे बहुत सारे बंदे हैं, तुम लोग नीचे के साइड देख रहे हो, इन लोगों ने पूरा का पूरा रास्ता ब्लॉक कर रखा है। अच्छा रहा इस बंदे ने हमें बता दिया और हम लोग फ्रंट साइड से नहीं आए, नहीं तो हम लोग पहले ही पकड़े जाते। तो अभी यार यहाँ पे काफी ज्यादा बंदे हैं, मैंने ट्रेवर को कॉल लगा दिया। मैंने ट्रेवर को बोला कि भाई जल्दी से जल्दी अपनी आर्मी वाले बंदों को लेकर यहाँ पर आ, यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं, यहाँ पे पंगा हो सकता है। बाकी ट्रेवर बोल रहा है कि माइकल बस दूर ही रहे, दूर से नजर रखे, वो कुछ ही देर में आ जाएगा। अभी वो लॉस सैंटोस से निकला है, पर यहाँ में थोड़ा टाइम तो लगेगा। और गाइस तुम लोग सामने देख रहे हो टावर के ऊपर बंदे, और वो देखो ऊपर स्नाइपर्स खड़े हैं। हद है यार, इतने ज्यादा बंदे, वेपन की डील तो हो रही है ना भाई, इतने ज्यादा बंदे लेकर आए। और गाइस लेमार सामने खड़ा हुआ है मेरी आंखों के सामने। अब बेटा ये कहीं नहीं जाएगा बच के। एंड गाइस बहुत सारे वेपन भी नीचे रखे हुए हैं, मतलब वेपन वगैरह लेमार साइड टेस्ट कर रहा है। ओके यहाँ पे चुपचाप से खड़े रहते हैं, बहुत ज्यादा बंदे हैं, चारों तरफ बंदे ही बंदे हैं भाई। बस ये लोग मेरे को देख रहे को बस थोड़ी देर इंतजार करना है, ट्रेवर एक बार आ जाए फिर सबकी बैंड बजाते हैं। तो अभी मैं यार काफी देर से यहाँ पे ट्रेवर का इंतजार कर रहा था। और गाइस अभी यहाँ पे तुम लोग देख रहे हो सामने लेमार के पास किसी का फोन आया एंड लेमार अभी फोन चला रहा है और उसने अपनी सिक्योरिटी वालों से गाड़ी भी मंगा ली है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि लेमार यहाँ से भागने की कोशिश कर रहा है। अगर ऐसा हो गया तो गाइस दिक्कत हो जाएगी यार। ये ट्रेवर कहाँ रह गया, मुझे अभी इन बंदों से लड़ना ही पड़ेगा। हद है यार, इतनी ज्यादा आर्मी और सिक्योरिटी होने के बाद भी मुझे अकेले लड़ना पड़ेगा। ये ट्रेवर पे यार भरोसा ही गलत किया भाई, अब क्या करूं समझ में नहीं आ रहा। अगर मैंने गाइस गलती से भी गोली चला दी तो यहाँ पे देख रहे हो सारे लोग मिनी गन लेकर खड़े हैं भाई, मेरी बैंड बजा देंगे। और अगर मैंने इन्हें मारा नहीं तो लेमार हाथ से निकल जाएगा और लेमार निकल गया तो फ्रैंकलिन को हम पकड़ नहीं पाएंगे। मुझे यार अभी कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। मैं एक काम करता हूँ गाइस, लेमार के पहले पैर में गोली मारता हूँ एंड लेमार को कैसे भी करके पकड़ना पड़ेगा। ओके लेमार के शूज में गोली चलाता हूँ, बहुत सही गाइस लेमार को मैंने यहाँ पे गिरा दिया है कि मर तो नहीं। अभी मेरे को थोड़ा सा कवर में रहना पड़ेगा, हर एक जगह बंदे हैं, वो देख रहे हो, और वह ऊपर भी बंदे खड़े हैं यार। ओ तेरी, एक ऊपर वाला बंदा नीचे उतर के आ रहा है ना, निकल इस तेरी तो। ओके पहले उन सब भाई वो देख रहे हो कितने ज्यादा बंदे हैं भाई, हर तरफ से गोलियां पड़ रही है मेरे पास यार, मुझे कवर में रहना पड़ेगा। ट्रेवर यार तेरे चक्कर में किसी दिन मैं पक्का मरूंगा भाई। मेरे पास एक ही आर्मर है यार, ये बुलेट प्रूफ सूट भी नहीं है। मुझे मिलिट्री के कर्नल को भी कॉल करना है यार, बुलेट प्रूफ सूट पता नहीं कब तक आएगा। अभी मेरे पास कोई रास्ता, एक मिनट यार, मेरे पास भी तो मिनी गन है ना, मैं भाग क्यों रहा हूं, मैं भाग क्यों रहा हूं इन लोगों से यार, हद है। मुझे पता है ये बहुत ज्यादा खतरनाक सिक्योरिटी है, मैं भाग क्यों रहा हूं भाई, मेरे पास मिनी गन है, जो होगा देखा जाएगा, निकल यहाँ से। ओके तेरी तो ऐसी की तैसी भाई। बंदे तो गाइस कुछ भी बोलो बहुत ज्यादा बंदे हैं। फ्रैंकलिन ने भाई लिबर्टी सिटी से बहुत खतरनाक वाली सिक्योरिटी भेजी है, निकल यहाँ से भाई, मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। इन सबके पास मिनी गन है, भरे पड़े हैं गाइस, बंदे भरे पड़े हैं। तुम लोग क्या देख रहे हो, कहाँ कहाँ से गोलियां पड़ रही है मेरे को खुद समझ में नहीं आ, कहाँ है यार बंदे।
ये पीछे क्या कर रहा है मेरे भाई? मेरा मेरा आर्मर यहाँ पे ऑलमोस्ट डैमेज हो चुका है गाइस, मेरी बैंड बजने वाली है। अगर मेरे पास मिनी गन नहीं होती तो मैं सही में मर जाता। एक मिनट, मिनी गन को अंदर रखो, फटाफट से चल के देखते हैं लेमार भाग तो नहीं गया ना, क्योंकि लेमार को पकड़ना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर लेमार हाथ से, ओके एक सेकंड, निकल यहाँ से। लेमार गाइस यहीं पे ही है, भागा नहीं है लेमार। पहले और बंदे मैं देख लूँ, आसपास कोई और बंदे तो नहीं है ना, तो हमारे लिए बहुत दिक्कत हो जाएगी। लेमार को लेते हैं गाइस, लेमार को यहाँ से लेकर निकलना पड़ेगा। और तुम लोग देख रहे हो बड़े बड़े यहाँ पे ट्रक खड़े हुए हैं, इनके अंदर वेपन भरे हुए हैं, मैं ट्रक को छोड़कर भी नहीं जा सकता यार, हद है भाई। ड्राइवर पता नहीं कहाँ है। एक मिनट यार, अब ये गोली कौन चला रहा है गाइस? अभी भी यहाँ पे बहुत सारे बंदे हैं पर वो छुप कर बैठे हुए हैं, पहले उन सबको ठिकाने लगाते हैं। ये देखो मैंने बोला है ना, अभी भी यहाँ पे बहुत सारा बंदे हैं, अभी बहुत सारे बंदे हैं, इन सबको ठिकाने लगाना होगा। इसके बाद ही हम लोग लेमार को उठाते हैं। ओके, और कहाँ कहाँ पे बंदे हैं मेरे को अच्छे से चेक करना पड़ेगा। मैं बिल्कुल रिस्क नहीं ले सकता क्योंकि अगर किसी ने पीछे से मेरे को हेडशॉट मार दिया तो माइकल की यहीं पे मौत हो जाएगी। ओके गाइज, मुझे नहीं लगता कि अभी यहाँ पे कोई भी जिंदा बचा हुआ है। मैंने सारे के सारे बंदों को ठिकाने लगा दिया। अभी टाइम है लेमार को उठाने का, फटाफट से इसको उठाते हैं। तो अभी मैं यार लेमार को उठाने जा रहा था और गाइस इतनी देर में यहाँ पे ट्रेवर अपने बंदों को लेकर आ चुका है। तुम लोग देख रहे हो चार चार अपने आर्मी वाले बंदे और ट्रेवर भी यहीं पे ही है। अबे यार हद है यार ट्रेवर, तूने कितना ज्यादा टाइम लगा दिया और तूने कपड़े वगैरह भी चेंज कर लिए भाई, डायरेक्ट यहीं पे आ जाता। तू देख रहा है मेरा पूरा का पूरा आर्मर डैमेज हो चुका है, मेरे को काफी ज्यादा चोटें लगी हैं। वो तो अच्छा है कि यार मेरे पास मिनी गन थी, नहीं तो ये लोग मेरी बैंड बजा देते। ये बहुत सारे लोग थे। तो ट्रेवर एक काम कर, लेमार को उठाओ, और लेमार हमारा दोस्त नहीं अब दुश्मन बन चुका है, मैं तेरे को पहले ही बता दूं, उसे दोस्ती मत करना। एंड जो ये दो ट्रक दिख रहे हैं ना, ये ये दोनों ट्रक तू सैंडी शोर्स पहुंचा, इनके अंदर वेपन वगैरह है और बाहर जितने वेपन है वो भी अपने साथ ही ले जाना। बाकी लेमार को उठा भाई, हमें उससे बातचीत करनी है। तो अभी गाइस हम लोगों ने लेमार को उठा लिया और ट्रेवर यार थोड़ा सा नाराज है लेमार से, इसीलिए तुम लोग देख रहे हो ट्रेवर साइड में खड़ा है, क्योंकि उसे अगर गुस्सा आ गया तो लेमार की बैंड बजा देगा। हम सब ने लेमार को यार अपना दोस्त समझा था और इस बंदे ने हमें धोखा दे दिया। अब लेमार जल्दी जल्दी से बता देते जो भी मैं तेरे से पूछना चाहता हूँ, अगर तूने झूठ बोला तो मैं तेरे को यहीं खत्म कर दूंगा और तेरे को बचाने फ्रैंकलिन तो बिल्कुल भी नहीं आने वाला, क्योंकि वो खुद छुप कर बैठा है। तो पहले मेरे को बता फ्रैंकलिन है कहाँ पे और ये इतने सारे वेपन वो मंगा क्यों रहा है, क्योंकि मुझे पता है कि तुझे इतने वेपन की जरूरत नहीं है, ये सब फ्रैंकलिन का काम है। तो फटाफट से बता दे, नहीं तो तू आज मेरे हाथ से बचने वाला नहीं है। तो अभी गाइस लेमार को यहाँ पे थोड़ी देर मैंने धमकाया और लेमार ने यहाँ पर सारी सच्चाई बता दी। और गाइस लेमार ने मेरे को एक शॉकिंग चीज बताई है। लेमार बता रहे हैं कि यार माइकल फ्रैंकलिन का वेट ना करे क्योंकि वो पहले से लॉस सैंटोस आ चुका है और आज ही फ्रैंकलिन लॉस सैंटोस में आया है। और ये सारे के सारे वेपन भी फ्रैंकलिन ने ही मंगाए थे। और सिर्फ इतने ही नहीं, और भी जगह पे यहाँ पे वेपन की डील हो रही थी जो लेमार को भी नहीं पता। लेमार बोल रहा है कि यार फ्रैंकलिन ने बस एक मैसेज किया था कि यार मेरे को यहाँ पर आना है, तो ये यहाँ पर वेपन की डील करने आ गया। बाकी फ्रैंकलिन ने और भी बंदों को हायर कर रखा है जो उसके लिए वेपन की डील कर रहे हैं। मतलब फ्रैंकलिन लॉस सैंटोस के बाहर से काफी ज्यादा फोर्स लेकर आ रहा है जिन्हें वेपन यहाँ पे मिल जाएंगे एंड उसके बाद वो लॉस सैंटोस में कहीं पे भी जाकर तबाही मचा सकते हैं। फ्रैंकलिन का कुछ ऐसा प्लान है। तो थोड़ा बहुत मुझे प्लान समझ में तो आ गया है, पर उसे रोकना तो पड़ेगा ही। ओके तो ड्राइवर एक काम कर, लेमार को लेकर फटाफट से लेस्टर के पास पहुंच और बॉडीगार्ड्स तुम लोग मेरे साथ चलो, हमें जल्दी से यहाँ से निकलना पड़ेगा। मेरी जी वैगन कहाँ है? कहीं अपनी जी वैगन तो पीछे के साइड ही है ना, फटाफट से निकलते हैं। एक सेकंड, अपनी गाड़ी कहाँ पे है? ये बात मुझे चल के लेस्टर को पूरी समझानी पड़ेगी एंड पता लगाना पड़ेगा कि आखिरकार फ्रैंकलिन और भी कहाँ पर वेपन की डील कर रहा है। और अच्छी बात है फ्रैंकलिन लॉस सैंटोस में आ गया, मैं भी तो यही चाहता था ना। अब उसका गेम खत्म करना है, बस उसे पता लगाना है कि वो है कहाँ पे। और फ्रैंकलिन को पता है कि वो अकेले मेरे सामने नहीं आ सकता, अगर वो सामने आ गया तो मैं उसका क्या करने वाला हूँ। फ्रैंकलिन तू जहाँ पे भी छुपा हुआ है, तू मेरे हाथ से बचेगा नहीं, तूने बहुत बड़ी गलती कर दी लॉस सैंटोस आकर। और एक सेकंड यार, अपने बॉडीगार्ड्स कहाँ गए? एक मिनट, एक काम करते हैं, उसने ना ट्रेवर के साथ ही रहने देते हैं और लेमार भी उसी के साथ है, तो ट्रेवर के साथ रहेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा, लेमार भागेगा भी नहीं। बाकी मुझे फटाफट से गाड़ी को दौड़ाना है, जल्दी से गाइस यहाँ से निकलते हैं और सीधे चलते हैं लेस्टर के पास। लेस्टर को ये सारी चीज़ बतानी होगी और हमें ना फ्रैंकलिन को ढूंढना होगा, क्योंकि अगर वो लॉस सैंटोस में है तो कहीं ना कहीं तो डील कर ही रहा होगा, कहीं ना कहीं रुका होगा आके, उसका पता लगाना बहुत ज़रूरी है। तो फटाफट से गाड़ी भगाते हैं, जल्दी से चलते हैं गाइस, जल्दी से चलते हैं लेस्टर के पास। तो अभी हम लोग यार लेस्टर के पास जा रहे थे और जाते जाते मैंने सोचा रास्ते में क्यों ना मिलिट्री के कर्नल को कॉल करूं और अपने बुलेट प्रूफ सूट के बारे में पता करूं। काफ़ी टाइम पहले मैंने उसको ऑर्डर दिया था, तो अभी मेरे को पता लगा है कि मिलिट्री कर्नल बोल रहा है कि भाई सूट तो आ चुके हैं और माइकल के घर सारे के सारे सूट पहुंच भी चुके हैं। हद है, और मुझे बात पता ही नहीं है, मैं आर्मर पहनकर यहाँ पे भाई लोगों से लड़ने में जा रहा हूँ। हद है यार। तो अभी लेस्टर के पास बाद में जाएंगे, पहले मुझे जाकर बुलेट प्रूफ सूट पहन कर आना है, क्योंकि सूट पहनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सूट पहनने के बाद अपने को कोई दिक्कत नहीं लेनी है, फिर माइकल एकदम सेफ हो जाएगा। बाकी मैं सोच रहा हूँ कि घर जब जा ही रहे हैं तो क्यों ना जी वैगन भी उठा ली जाए यार, काफ़ी टाइम हो गया है। अपनी कार लेकर घूमेंगे, क्योंकि अभी खतरा हमारे लिए बढ़ चुका है। फ्रैंकलिन भी लॉस सैंटोस में है, जहां वो मिलेगा उसे मैं वहीं ख़त्म कर दूंगा। फटाफट से गाड़ी को भगाते हैं, जल्दी से चलते हैं गाइस सिटी की तरफ। तो अभी हम लोग यार सिटी में आ चुके हैं और गाइस अभी हम लोग जा रहे हैं सीधे माइकल के घर पे। और तुम लोग यहाँ देखो, जैसे मैं सिटी में पहुंचा गाइस तो मैं यहाँ पर प्रेसिडेंट वाली गाड़ियां नजर आ रही होंगी। तो अभी यहाँ पर ना लॉस सैंटोस में प्रेसिडेंट वाली बहुत सारी गाड़ियां हैं। तो गाइस हम लोगों ने पता लगा लिया है कि यार ये गाड़ियां आ कहाँ से रही है। तो ये सारे के सारे ना एक तरीके से प्रेसिडेंट के फैन हैं और ये सब कॉपी वाली गाड़ियां चला रहे हैं। तो पहले मैंने सोचा था इन सारी गाड़ियों को मैं बंद करवा देता हूँ भाई, सिर्फ और सिर्फ अपने पास रहेगी। पर फिर बाद में लेस्टर बोल रहा है कि यार बंद नहीं करवाते हैं, इसमें तो हमारा ही फायदा है, लोगों को पता नहीं चलेगा कि प्रेसिडेंट किस में है, असली कौन है नकली कौन है, तो माइकल के ऊपर कभी अटैक ही नहीं हो पाएगा। वैसे प्लान तो काफ़ी तगड़ा है। बाकी गाइज ये रहा अपना घर, फटाफट से अंदर चलते हैं। तुम लोग यहाँ पे देखो मॉन्स्टर सिक्योरिटी और अपनी आर्मी दोनों यहाँ पर खड़ी है। ये देखो सारे के सारे बंदे भाई लगे हुए हैं। अभी अपना घर डबल सेफ है क्योंकि दो दो सिक्योरिटी यार, दोनों बहुत ज़्यादा डेंजर हैं। तो फटाफट से गन को अंदर रखते हैं सिक्योरिटी वगैरह तो एकदम ठीक लगी है, मतलब कोई गड़बड़ी नहीं है। फटाफट से अंदर चलते हैं और चल के पहले सूट के बारे में पता करता हूँ। ओके तो ट्रेसी और अमांडा तो यहीं पे ही हैं और एक मिनट इधर जिमी भी खड़ा है और ये क्या कर रहा है? ओके ये जॉगिंग कर रहा है, आई थिंक ये जॉगिंग ही कर रहा है ना। ओके तो जिमी यहाँ पर सूट वगैरह आए क्या? मिलिट्री कर्नल ने कुछ सूट के बॉक्सेस भेजे होंगे। तो अभी मैंने जिमी से यार पता कर लिया और जिमी बोल रहा है कि हाँ यार तीन चार सूट के बॉक्स तो आए थे, वो सारे के सारे माइकल के कमरे में रखवा दिए, माइकल जाकर देख सकते हैं। तो भाई मैं अभी बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, फटाफट से चल के मेरे को सूट लेने हैं क्योंकि बुलेट प्रूफ सूट अभी मेरे लिए बहुत ज़रूरी है, मेरा आर्मर पूरा डैमेज हो चुका है। ओके तो गाइज ये रखे हैं बॉक्सेस, काफ़ी सारे सूट आए यार, अब मुझे नहीं पता कि ये मेरे ही है या फिर मेरी टीम के हैं। फटाफट से इनमें से ना मैं जल्दी से एक सूट निकालता हूँ और जल्दी से एक सूट ट्राई करते हैं। तो अभी गाइज मैंने यहाँ पे एक सूट निकाल के ट्राई किया और गाइज तुम लोग फिटिंग देख रहे हो, काफी ज्यादा बढ़िया फिटिंग आ रही है, मतलब ये सूट काफी ज्यादा सही है। और मैंने यार सूट के कलर वगैरह बता दिए थे, जो भी माइकल सूट पहनता है बिल्कुल वैसे यहाँ पे सूट आए हैं। ये काफी ज्यादा बढ़िया यार, ये पहले वाले से भी क्वालिटी काफी सही लग रही है क्योंकि इस बार मैंने मिलिट्री कर्नल को बोल दिया था कि यार पैसों की कोई दिक्कत नहीं है, अपने पास पैसे बहुत ज्यादा है। तो यहाँ पे हमने एक बढ़िया सा सूट पहन लिया और भाई कोई बोलेगा नहीं कि एक बुलेट प्रूफ सूट है। बाकी अमांडा और ट्रेसी भी यहीं पे ही है, चलो बढ़िया यार, घर पे रहेंगे तो ये लोग ज्यादा सेफ रहेंगे। तो अभी माइकल यहाँ पे खड़े होकर अपनी फैमिली से बातचीत कर रहा था, कॉफी वगैरह पी रहा था और इतनी देर में मेरे पास व्हाइट हाउस से कॉल आया और अभी मेरे को यार जल्दी से जल्दी व्हाइट हाउस जाना पड़ेगा, एक ज़रूरी काम है। तो अभी मेरे को सारे काम छोड़कर सीधे व्हाइट हाउस निकलना है एंड चल के देखते हैं वहाँ पे चल क्या रहा है। भाई पता नहीं क्या सीन है, लेस्टर भी यार देखो वहाँ पे नहीं है, इसीलिए मेरे को जाना पड़ रहा है। मैंने उसको बोला काम क्या है, तो भाई मैं दो तीन दिनों से व्हाइट हाउस गया ही नहीं हूँ, वहाँ पे पेपर्स का ना पूरा ढेर लग चुका है, हमें काफ़ी सारे पेपर साइन करने हैं। एंड माइकल को ना ज़्यादातर टाइम व्हाइट हाउस रहना चाहिए, पर माइकल अपने काम में बिजी है। पर यार अभी मैंने उसको बोल दिया ठीक है मैं अभी आ रहा हूँ और गाइज मैं ना यार अपनी जी वागन लेकर जाऊँगा, कैप्टन को बोल दूंगा कि तेरी गाड़ी मेरे घर पे खड़ी है भाई, घर से ले लेना, क्योंकि अभी भाई टाइम आ चुका है इसे निकालने का। वैसे गवर्नमेंट ने यार मेरे को मना किया था एक तरीके से, क्योंकि मैं अगर अपनी जी वागन से देखो गाइस कहीं पे भी जाता हूँ तो सबको पता लग जाएगा कि माइकल घूम रहा है, बट कोई दिक्कत नहीं यार, पता लगने दो, कम से कम हम लोग इस गाड़ी में सेफ तो रहेंगे। अब क्या हो गया यार, एक तो ये गेट इतना एकदम खराब हो गया है। अभी आ जाओ बेटा, आखिर गलती से भी किसी ने मेरे को टक्कर मार दी ना तो उनकी तो बैंड ही बजने वाली है। तो फटाफट से गाड़ी को भगाते हैं। अभी ना अपने को जाने में बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा, हम लोग तुरंत पहुंच जाएंगे व्हाइट हाउस। और देखो प्रेसिडेंट वाली इतनी सारी गाड़ियां हैं ना, किसी एक में टक्कर मार के देखे क्या, देखते हैं चलो बिल्ड क्वालिटी कैसी है उसकी। ओके सामने मेरे को एक गाड़ी नजर आ रही है। ओ तेरी भाई, तुम लोगों ने देखा पीछे से पूरी गाड़ी खुल गई यार, पूरी गाड़ी बैंड हो चुकी है। क्या देखो, मैं एक और बार ट्राई कर रहा हूं गाइस।
और जबकि हम लोग की ज्यादा स्पीड भी नहीं है। देख रहे हो जी वैगन का एकदम अलग ही जलवा है भाई, जी वैगन एकदम बेस्ट गाड़ी है, इसीलिए मेरे को ये बहुत ज्यादा पसंद है भाई। जी वैगन के जैसी अपने को और भी मस्त मस्त गाड़ियां मंगानी है भाई। सीमियन को मैं कॉल कर दूंगा कि बढ़िया बढ़िया गाड़ियां लेकर एकदम कस्टमाइज वाली गाड़ी। बाकी यार व्हाइट हाउस आने में अभी बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा, फटाफट से अपनी कार को भगाते हैं, जल्दी से चलते हैं व्हाइट हाउस की तरफ। तो अभी हम लोग यार अपनी जी वैगन को लेकर व्हाइट हाउस पहुंचने वाले हैं। और गाइस अपनी जी वैगन को यार देखो जहां पे भी लेकर जाओ ना पता ही नहीं लगता है, इतनी आराम से हम लोग यहाँ पर आ गए। ये रहा सामने व्हाइट हाउस, फटाफट से चलते हैं, पेपर वगैरह पे साइन करते हैं। और यार बस इसी की कमी रह गई थी कि मैं व्हाइट हाउस आऊंगा ना तो यहाँ पे भी मेरे को भाई अपनी प्रेसिडेंट वाली गाड़ियाँ देखने को मिलेंगी। पर कोई दिक्कत नहीं यार, लेस्टर ने अभी मना किया है तो हम लोग इन्हें बंद भी तो नहीं करवा सकते, नहीं तो मैं सारी की सारी बंद ही करा देता। अभी फटाफट से चलते हैं भाई, ज़्यादा टाइम नहीं है, जल्दी से साइन करते हैं, फिर लेस्टर के पास चलना है और चल के फ्रैंकलिन के बारे में पता लगाना है।
I so need a huge scoop of undermilk and chocolate flavor like right now.
फ्रैंकलिन Los Santos में है तो भाई वो शांत तो बिल्कुल भी नहीं बैठेगा, वो ज़रूर हमारे बारे में कुछ ना कुछ सोच रहा होगा। और एक मिनट, ये लेस्टर है ना, अबे ये भी यहाँ पे है भाई, पक्का रिसेप्शन वाली लेडी ने इसको भी कॉल करके बुलाया होगा क्योंकि इसकी भी यहाँ पर जरूरत पड़ती है। अबे लेस्टर तू आ गया था तो मुझे क्यों फोन करवाया यार? चलो ठीक है यार, अब मैं आ गया हूँ तो ठीक है, बता दो यार कौन कौन से पेपर्स पे साइन करने हैं एंड सारी चीजें मेरे को अभी बताओ। अभी मैंने यार काफी सारी फाइल पे साइन वगैरह कर दिया है और यहाँ पे यार लेस्टर बोल रहा है कि यार बाकी के काम वो संभाल लेगा। माइकल एक काम करे, माइकल यहाँ से सीधे ना अपनी गोल्ड माइन की तरफ चला जाए क्योंकि आज अपना बहुत सारा गोल्ड लॉस सैंटोस के बाहर जाने वाला है सेल होने के लिए गोल्ड माफिया के साथ। तो माइकल एक बार नजर डाले कि यार कितना गोल्ड है और कितना पैसा मिल सकता है। तो ठीक है यार लेस्टर, तू यहाँ का काम संभाल और अगर मेरी कोई भी जरूरत पड़ती है तो मुझे कॉल कर देना। बाकी एक ज़रूरी बात है वो मैं तेरे को फ़ोन पे बता दूंगा, हम लोग यहाँ पर बात नहीं कर सकते। वैसे लेस्टर को शक तो हो चुका है कि कुछ गड़बड़ी है, इसीलिए वो मेरे को गोल्ड पे ध्यान देने के लिए बोल रहा है ताकि अपना गोल्ड कहीं ना चला जाए, क्योंकि गोल्ड अगर कहीं भी चला गया तो गाइस बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। तो फटाफट से यहाँ से निकलते हैं एंड चल के देखते हैं गोल्ड माइन पे कि यार कितना गोल्ड वहाँ से निकला है। वैसे वो माइन यार रशियन माफिया की थी, पर हम लोगों ने अभी उस पर कब्जा कर लिया है एंड वहाँ से लगातार हम लोग बहुत सारा गोल्ड निकलवा रहे हैं। अभी अपने पास वैसे काफ़ी सारा गोल्ड हो गया है, गोल्ड माफिया थोड़ा तो बेच कर आ गया, पर इस बार वो बहुत ज़्यादा लेकर जा रहा है, इतना ज़्यादा कि हमारे पास पैसे की कमी नहीं होगी। एंड हम लोग लॉस सैंटोस की पब्लिक के लिए भी काफ़ी कुछ कर सकते हैं क्योंकि काफ़ी टाइम हो चुका है यार माइकल को प्रेसिडेंट बने हुए, हम लोगों ने अभी तक पब्लिक के लिए कुछ करा ही नहीं, तो पब्लिक के लिए भी यार कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। तो फटाफट से गाड़ी को भगाते हैं, जल्दी से चलते हैं गाइस अपनी गोल्ड माइन की तरफ एंड चल के देखते हैं वहां पे चल क्या रहा है।